दोस्तों, animal फिल्म एक क्राइम बेस्ड एक्शन फिल्म है जिसमें बाप के प्रति बेटे की बेइंतहा मोहब्बत को दिखाया गया है। दोस्तों, अपनी फैमिली को बचाने के लिए ranbir kapoor ने जो तर्क दिए हैं वो बहुत ही कमाल के हैं। फिर चाहे रणवीर का रास्ता गलत ही क्यों ना हो, लेकिन वो अपनी जगह पर सही था। दोस्तों, फिल्म में सभी की एक्टिंग कमाल की है और ये वाला जो आप बाप बेटे का सीन देख रहे हैं ये फिल्म में आखिरी सीन में से एक है। दोस्तों, लगभग सभी फिल्मों में हैप्पी एंडिंग दिखाई जाती है, लेकिन ये फिल्म आपको आखिर में रुला देगी। और दोस्तों, इस फिल्म की कहानी के अंत में मैं आपको बताऊंगा कि यह फिल्म आपको देखनी चाहिए या नहीं, इसलिए इस फिल्म की आखिरी कहानी तक बने रहिएगा। और फिल्म के आखिर में मैं आपको ऐसी और बेहतरीन फिल्मों की कहानी के बारे में बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। इस फिल्म की शुरुआत में ranbir kapoor यानी रणविजय को दिखाया जाता है, जिसमें हर एक बच्चा और टीचर सभी को पता है कि रणवीर अपने पापा बलबीर से बहुत ज्यादा प्यार करता है। विजय सभी से कहता फिरता था कि उसके पिता दुनिया के सबसे बेस्ट पापा हैं, लेकिन बलबीर अपनी स्वास्थ्य कंपनी के लिए हमेशा इतना व्यस्त रहता था कि उसने अपने बेटे से मिलने के लिए कभी दो मिनट भी नहीं निकाले। विजय की दो बहनें भी थीं, रीत और ज्योति, जो उसी के साथ स्कूल में पढ़ा करती थी। अब समय बीतता गया और विजय बड़ा हो गया। बचपन से ही विजय को एक लड़की पसंद थी जिसका नाम गीतांजलि था और गीतांजलि विजय के किसी दोस्त की बहन थी। अब एक दिन विजय बर्थडे पार्टी के लिए अपने दोस्तों को बुलाने के लिए उनके घर पर आता है और जब वो गीतांजलि के घर जाता है तो उसे पता चलता है कि उसकी सगाई हो रही है। इस बात से विजय काफी नाराज हो जाता है और गीतांजलि को ऐसे भड़का देता है कि वो अपनी सगाई तोड़ लेती है। और जब विजय घर पर पहुंचता है तो उसके पिता का बर्थडे सेलिब्रेट किया जा रहा था, जिसमें विजय की दोनों बहनें भी मौजूद थी और विजय की बड़ी बहन रीत यानी उसका पति वरुण भी यहीं पर मौजूद था। विजय वरुण को पसंद नहीं करता था क्योंकि वरुण विजय की बहन पर हावी था। वरुण का सोचना था कि विजय ऐसे ही फालतू में घूमता रहता है और यहाँ पर पार्टी में दोनों में बहस भी हो जाती है और ये छोटी सी बहस हाथापाई पर आ जाती है। और इस बात पर विजय की बहन रीत अपने पिता बलबीर को बुला लाती है, जो विजय को वरुण से माफी मांगने के लिए दस मिनट देता है। अब विजय परिवार की खुशी के लिए न चाहते हुए भी अपने जीजा से यानी वरुण से माफी मांग लेता है। और इसके बाद उसके चलते वक्त फ्लैशबैक का एक सीन दिखाया जाता है जिसमें बलबीर अपने बेटे विजय को पीट रहा होता है क्योंकि विजय की बहन को किसी ने स्कूल में छेड़ा था और विजय ने उन सबको गाड़ी से कुचल दिया था और स्कूल में भी ये बोलकर आ गया था कि अगर मेरी बहन के साथ ये किसी ने दोबारा किया तो वो सीधा उन्हें जान से मार देगा। और इसी वजह से बलबीर विजय को पीट रहा था क्योंकि इस हरकत की वजह से विजय को जेल हो सकती थी। इसके बाद बलबीर अपनी पत्नी से कहता है कि क्रिमिनल बेटा पैदा किया है हमने। अब विजय कहता है कि आप हमेशा बिजी रहते हैं, इसीलिए बहन ने मुझे बताया, अगर फैमिली को बचाने के लिए मुझे ये दोबारा भी करना पड़े तो मैं करूंगा। और इस तरह बाप बेटा में काफी गर्मा गर्मी हो जाती है और विजय को पढ़ाई के लिए अमेरिका में भेज दिया जाता है। अब कहानी प्रेजेंट में आती है यानी उसी बर्थडे पार्टी में। अब बलबीर अपने बेटे विजय से कहता है कि उसने अपनी कंपनी का शेयर वरुण को दे दिया है। इस बात से विजय काफी नाराज था और उसी समय गीतांजलि भी वहीं पर आ जाती है जो कि विजय से शादी करने का फैसला ले चुकी थी। अब विजय गीतांजलि को लेकर अपने पिता बलबीर के पास आता है और उससे कहता है कि ये आपकी बहू है, लेकिन बलबीर कोई जवाब नहीं देता और इस बात से विजय को काफी दुख होता है और इसलिए विजय घर छोड़कर चला जाता है। फिर विजय गीतांजलि से शादी भी कर लेता है और फिर इन दोनों के दो बच्चे भी होते हैं, जिसमें एक लड़का और एक लड़की होती है। और इसके कुछ साल बाद विजय अपनी फैमिली के साथ वापस आता है, क्योंकि विजय के पिता बलबीर सिंह को किसी ने गोली मार दी थी। लेकिन यहाँ पर वरुण विजय को बाहरी परायों की तरह बैठने के लिए कहता है। कुछ देर के बाद विजय अपने पिता से मिलता है और उसी समय बलबीर गीतांजलि को भी अपनी बहू स्वीकार कर लेता है। अब बलबीर अपने बेटे से कहता है कि जब मुझे पहली गोली लगी तो मुझे सबसे पहले तेरा ख्याल आया और मुझे एहसास हुआ कि मैं तुझे कभी टाइम नहीं दे पाया। अब विजय वहीं पर रुककर अपने पिता की सुरक्षा का जिम्मा उठा लेता है और इसके बाद विजय अपने पापा की स्वास्थ्य कंपनी में जाकर वहां के वर्करों से कहता है कि ये फैक्ट्री नहीं रुकनी चाहिए, ये मेरे पापा का सपना है और जिसने भी मेरे पापा यानी बलबीर पर गोली चलाई है, मैं वादा करता हूँ कि अपने हाथों से गला काटूंगा उसका। और इस बात पर सभी वर्करों में नया जोश आ जाता है। अब विजय अपने पापा की सुरक्षा का इंतजाम करने के लिए पंजाब जाता है अपने भाइयों के लिए, क्योंकि विजय के दादाजी वहीं रहा करते थे। विजय के पास पैसों की कोई कमी नहीं थी, वो चाहता तो दुनिया के किसी भी कोने से सिक्योरिटी गार्ड रख लेता, मगर भरोसा पैसे से नहीं खरीदा जा सकता। तो इस तरह विजय अपने भाइयों को लेकर अपने पिता बलबीर के सामने आता है। अब विजय अपने पिता से कहता है कि आगे से यही लोग आपकी सुरक्षा करेंगे, लेकिन बलबीर विजय के इस डिसीजन से खुश नहीं था। लेकिन विजय अपने पापा से कहता है कि अगर आप बाहर गए तो वो लोग आपको पक्का मार देंगे, इसलिए अब मुझे ये पता करना है कि ये सब कौन कर रहा है और वो आपको क्यों मारना चाहते हैं। और इस वजह से विजय अपने पापा का बॉडी डबल यानी अपने पिता का हमशक्ल लेकर आता है और उससे कहता है कि आज से ये आपकी एक्टिंग करेंगे। असली बलबीर को घर में सेफ रखा जाएगा और नकली को बाहर काम के लिए भेजा जाएगा। लेकिन जब नकली बलबीर बाहर जाता है तो उसी समय उस पर हमला कर दिया जाता है, जिससे कि वो वहीं पर मर जाता है। और ये हमला असरार नाम के एक आदमी ने किया था, जो कि बलबीर को अपना दुश्मन मानता था। लेकिन असरार ये नहीं जानता था कि ये आदमी बलबीर का हमशक्ल है। और जब ये बात विजय को पता चलती है कि उनके पिता का हमशक्ल मारा जा चुका है, तो विजय उसकी लाश को लेकर अपने पिता को दिखाता है। और इस तरह बलबीर समझ जाता है कि अगर आज उसने बाहर जाने की गलती की होती तो अब तक वो मर चुका होता। अब विजय का जीजा यानी वरुण को जब ये बात पता चलती है कि बलबीर अभी भी जिंदा है तो वो हैरान हो जाता है और इस वजह से वरुण असरार को फोन पर बताता है कि तुमने बलबीर को नहीं बल्कि उसके हमशक्ल को मारा है, बलबीर अभी भी जिंदा है और वो सही सलामत है। फिर असरार कहता है कि क्यों ना हम पहले विजय को ही मार दें, लेकिन विजय को तो पहले से ही अपने जीजा पर शक था, तो इस वजह से आज विजय ने अपने जीजा वरुण की सभी बातों को सुन लिया था और इस बात का पता चलते ही विजय ने अपने जीजा को जान से मार दिया था, क्योंकि विजय अपने पापा से बहुत प्यार करता था। अब विजय अपने पापा की और सुरक्षा के लिए एक मशीनरी गन को मंगवाता है जो पूरी तरह से मेड इन इंडिया थी, जिसे लेने के लिए विजय अपने होटल में जाता है। लेकिन दुश्मनों को ये बात पता चल जाती है कि विजय आज अपने होटल में जाने वाला है, तो इस वजह से विजय को मारने के लिए किसी ने तीन सौ गुंडे भेजे थे और असरार इन सभी गुंडों को लेकर आया था।
और इस लड़ाई में काफी लोगों ने सुनहरे रंग के हेलमेट लगाए थे और सभी के हाथों में कुल्हाड़ी थी। फिर क्या था, विजय अकेले ही उन सबको गाजर मूली की तरह काटना शुरू कर देता है और खुद भी काफी जख्मी हो जाता है। इसके बाद इन्हीं गुंडों का दूसरा ग्रुप भी आता है, लेकिन अब विजय अपने हाथों से नहीं बल्कि उसी गन से लड़ता है जिसे विजय ने ऑर्डर करके मंगवाया था और उसके चलते ही वो गुंडे चुटकी में ही साफ हो जाते हैं। फिर आखिर में विजय असरार को जान से मारने ही वाला था, तभी आबिद का फोन असरार के फोन पर आता है। फिर विजय असरार को मारकर आबिद से कहता है कि तू मेरे पास मत आना, मैं खुद तेरे पास आऊंगा तुझे वहीं मारने के लिए। और फिर विजय वहीं पर बेहोश हो जाता है। दोस्तों, इस मशीनी गन जैसे हथियार को क्या आपने इससे पहले किसी फिल्म में देखा है? कसम से मजा आ गया इसे देखकर। शरीर में कई जगह पर गोली लगने की वजह से विजय काफी दिनों तक कोमा में रहता है और जब उसे होश आता है तो डॉक्टर उसे कहती है कि आपके हार्ट में प्रॉब्लम आ गया है, आप कभी भी मर सकते हैं, आपको एक हार्ट डोनर की जरूरत है। और कुछ ही दिनों के बाद विजय को एक हार्ट डोनर मिल जाता है और विजय धीरे धीरे ठीक हो जाता है। इसके बाद विजय अपनी बहन को बता देता है कि उसने अपने जीजा को मार दिया है और उसकी बहन पूछती है कि तुमने ऐसा क्यों किया। फिर विजय बताता है कि उसी ने हमारे पापा पर गोली चलवाई थी। विजय ने इस लड़ाई में अपने कुछ सेंस खो दिए थे, जिसकी वजह से ना तो वो सुन पाता था, ना ही कुछ टेस्ट कर पाता था और ना ही कुछ वो स्मेल कर सकता था। और इस बीच हमें गीतांजलि और विजय के साथ हुई गर्मा गर्मी को भी दिखाया जाता है, क्योंकि गीतांजलि विजय के एटीट्यूड से काफी परेशान थी। लेकिन विजय उससे कहता है कि जिसने भी ये सब किया है मैं उसको मारूंगा और फिर बाद में सब कुछ ठीक हो जाएगा। इसके बाद इस फिल्म के असली विलेन यानी अबरार हक को दिखाया जाता है, जो कि इस्तानबुल में आज अपनी तीसरी शादी करने जा रहा था। असरार, जिसे पहले ही विजय ने मार दिया था, वो अबरार का ही भाई था, लेकिन अबरार हक को अभी तक इस बारे में कुछ पता नहीं था। अबरार बोल नहीं पाता था, इसलिए उसने अपने लिए एक ट्रांसलेटर रखा हुआ था जिसका नाम आबिद था। ये वही बंदा है जिसने असरार के मरते समय उससे कॉल करके पूछा था कि काम हुआ कि नहीं। अब यहाँ पर एक बंदा अबरार को बता देता है कि तुम्हारा भाई मारा गया है, जिससे अबरार को काफी गुस्सा आ जाता है और फिर अबरार उस बंदे की आंख को फोड़ देता है, जिससे वो वहीं पर मर जाता है। इसके बाद अबरार अपने किसी खबरी के पास जाता है और उसे गोली मार देता है। और अब तक विजय भी पूरी तरह से ठीक हो चुका था और जिसका दिल विजय को लगाया गया था उसी की जोया नाम की बीवी विजय से मिलने आती है और वो कहती है कि जो तुम्हारे सीने में धड़क रहा है वो मेरे पति का दिल है। और फिर विजय भी उस लड़की से थोड़ा अट्रैक्शन में आ जाता है, जिस वजह से अजय जोया को अपने दादा के घर ले जाता है और वहीं उसके साथ सेक्स भी कर लेता है। और कई दिन बीत जाने के बाद विजय जोया से शादी के लिए कहता है। अब क्योंकि जोया भी विजय से प्यार करने लगी थी तो इस वजह से वो सब कुछ सच बता देती है। वो कहती है कि मुझे अबरार ने तुम्हारे पिता को मारने के लिए भेजा था और वो तुम्हारे पापा को चाचा कहकर बुलाता है, तो इस वजह से विजय को डाउट होता है कि कहीं अबरार रिश्ते में उसका कोई भाई तो नहीं। और फिर जोया आगे बताती है कि अबरार का एक और भाई है जो बिल्कुल तुम्हारे चेहरे की तरह ही प्लास्टिक सर्जरी करवा रहा है, ताकि जिस दिन तुम बाहर रहो वो विजय बनकर तुम्हारे बाप को मार सके। अब क्योंकि विजय को भी जोया पर पहले से ही शक था, इसलिए विजय ने उसे शादी का नाटक किया था, जिससे कि वो खुद ही सब कुछ बता दे। फिर विजय उसे ज़िंदा छोड़ देता है, लेकिन जब गीतांजलि को विजय और जोया के बीच हुई इस बात का पता चलता है तो वो काफ़ी गुस्सा हो जाती है और ये बात तलाक तक पहुँच जाती है। लेकिन विजय उसे समझाता है कि मेरे पास कोई दूसरा तरीका नहीं था। इसके बाद विजय अपने दो दादा के पास आता है और उन सबसे पूछता है कि अबरार कौन है? तो उसका दादा बताता है कि हमारा एक और भाई था। हम तीनों ने मिलकर ही इस स्वास्थ्य कंपनी को खड़ा किया था और देश की नंबर वन कंपनी बनाया। लेकिन अबरार के पिता की नीयत खराब हो गई और वो बार बार हमें धोखा देने लगा और इस वजह से हमें उसे निकालना पड़ा। और कुछ साल बाद उसने अपने आप को आग लगाकर खुद को मार लिया और ये अबरार उसी का बेटा है जो हमारे पीछे पड़ा है। और इसके बाद विजय अबरार को मारने के लिए उसी के ठिकाने पर पहुँच जाता है और विजय के गार्ड अबरार के सभी लोगों को मार देते हैं और इससे पहले कि विजय अबरार को पकड़ पाता, वहीं पर मौजूद आबिद अबरार को लेकर निकल जाता है। आबिद का कहना था कि अभी ये लड़ने का सही समय नहीं है और फिर विजय को अबरार की बीवियों से पता चलता है कि अबरार भाग चुका है। इसलिए अब विजय अबरार को पकड़ने के लिए एयरपोर्ट पर ही पहुँच जाता है और विजय उसके प्लेन को रोक लेता है और फिर उसे चैलेंज करता है, जिससे दोनों में काफ़ी घमासान लड़ाई होती है। और इस लड़ाई में जब विजय अबरार को मारने ही वाला होता है तो विजय अबरार से कहता है कि हम एक ही खून हैं, तुम चाहो तो अभी इस जंग को खत्म कर सकते हो। लेकिन अबरार उसे इशारों में बताता है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा और इस वजह से विजय उसका गला अपने ही हाथों से काट देता है। और ऐसा करने की विजय ने पहले ही शपथ ली थी कि जिसने भी मेरे पिता पर गोली चलाई है, मैं उसका गला खुद ही अपने हाथों से काटूँगा। अब विजय वापस इंडिया आ चुका है और अपने पिता को बताता है कि उसने अबरार को जान से मार दिया है। लेकिन बलबीर ये सुनकर खुश नहीं था और अपने बेटे से कहता है कि ये सब तू अपने ईगो के लिए कर रहा है। फिर विजय कहता है कि अगर आपको मेरा ये प्यार रोग लगता है तो मैं आपको बोलता हूँ कि आप एक बार मेरा बेटा बनिए और मैं आपका पिता। बस आपको बेटे की एक्टिंग करनी है और आपको तो पता ही होगा कि एक बार जब माइकल जैक्सन का एक कॉन्सेप्ट चल रहा था, लेकिन उसी दिन आपका बर्थडे भी था, इसलिए मैं वहाँ पर नहीं गया। तो चलिए उस दिन को फिर से रिपीट करते हैं। आप बस पापा पापा बोलेंगे और मैं आपकी एक्टिंग करूँगा। और इसके बाद उसी आइकन सीन को दिखाया जाता है, जिसमें विजय कहता है कि बहरा नहीं हूँ मैं, सब सुनाई दे रहा है मुझे। और इस बात से बलवीर समझ चुका था कि उसने अपने बेटे के साथ कितना गलत किया। और इस सीन ने पूरे इंडिया में बवाल मचा दिया था, क्योंकि बलवीर ने कभी भी अपने बेटे की इस फीलिंग को नहीं समझा, बस अपनी पूरी ज़िंदगी कंपनी के लिए खर्च कर दी। और बलवीर अपने बेटे से इस बात के लिए माफ़ी भी माँगता है। कुछ दिनों बाद दिवाली का समय आ जाता है और बलवीर अपने बेटे को बताता है कि उसे कैंसर हो गया है, उसके पास केवल छह महीनों का ही समय बचा है। फिर बलवीर कहता है कि अगले जन्म में तू मेरा बाप बनना और मैं तेरा बेटा, और जो गलती मैंने की है वो तू मत करना। और इस तरह ये फ़िल्म यहीं पर खत्म हो जाती है। दोस्तों, animal मूवी का दूसरा भाग आने वाला है, क्योंकि अबरार के जिस भाई ने विजय को मारने के लिए प्लास्टिक सर्जरी करवाई थी वो अभी भी ज़िंदा है और हो सकता है कि अगले भाग में आपको ranbir kapoor का डबल रोल देखने को भी मिल जाए। इस फ़िल्म में बॉबी देओल का बहुत ही कम रोल को दिखाया गया है, केवल 15 से 20 मिनट के अंदर ही उसे निपटा दिया जाता है। अगर उसकी एंट्री को ज्यादा दिखाया जाता तो शायद ये फ़िल्म और भी मजेदार होती। दोस्तों, मेरे सुझाव में आपको ये फ़िल्म अकेले में ही देखनी चाहिए, क्योंकि इसमें कुछ किसिंग सीन को भी दिखाया गया है और वो भी काफी लंबे समय तक।
और दूसरी बात, इस फिल्म में कुछ ज्यादा ही हिंसा को दिखा दिया गया है, जैसा कि कुल्हाड़ी से ही लोगों को गाजर मूली की तरह काट देना, तो इस वजह से इस फिल्म को आपको बच्चों के साथ नहीं देखना चाहिए। बाकी एक्टिंग की बात करें तो रणवीर का काम बहुत ही लाजवाब है, तो इस फिल्म को आप अकेले में देख सकते हैं। दोस्तों इस फिल्म के बारे में तो आपने जान लिया, लेकिन ऐसी ही एक और बेहतरीन फिल्म है जो कि हाल ही में करीना कपूर की फिल्म आई थी जिसका नाम था जाने जान। ये एक एक्शन बेस्ड क्राइम फिल्म है, इसे देखकर आपके होश ही उड़ जाएंगे। और अगर आप इस फिल्म की कहानी को देखना चाहते हैं तो आप चैनल पर विजिट कीजिए और यहाँ पर जाकर देखिए कि आपने कौन कौन सी बेहतरीन फिल्मों को मिस कर दिया है। तो दोस्तों मैं मिलूंगा आपसे किसी और बेहतरीन फिल्म की कहानी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।